Hello everyone, this is Sumit Kumar और आज की वीडियो में हम लोग बातचीत करेंगे आज जो CSIR NET का एग्जाम हुआ है, CSIR NET DECEMBER 2023, of course mathematics. Okay, तो इसमें हम लोग बातचीत करेंगे कि इस बार का क्वेश्चन का लेवल कैसा था, कैसे क्वेश्चन पूछे गए और कुछ क्वेश्चन रिपीटेड भी थे। ओके, तो सारी चीजें हम लोग बातचीत करेंगे और एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में हम लोग क्या बातचीत कर सकते हैं। ठीक है, अभी जैसे एग्जाम कंप्लीट हुआ है और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कॉल किया, जो यहाँ पढ़ते थे वो भी, जो नहीं पढ़ते थे वो भी, और सभी से बातचीत हुआ। तो जो उनका एक फीडबैक है, जो उनके दिमाग में था याद कि हाँ सर ये क्वेश्चन था, ऐसा था, ऐसा था, उसके बेसिस पे मैं ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। मेरे पास कोई ऑफिशियल क्वेश्चन नहीं है, नहीं ऐसा कुछ है। तो जो स्टूडेंट्स के आप बोल सकते हो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस के आधार पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहले ये जो एग्जाम हुआ आज, इसमें जो क्वेश्चंस थे, जैसे मैं लीनियर का बात करूं, जैसे trendy questions, symmetric matrices, diagonality, ये सब चीजों से क्वेश्चन पूछे गए, है ना। जॉर्डन कैनकल फॉर्म, ब्लॉक्स, उससे पूछे गए। कुछ एक दो क्वेश्चन अच्छे थे, कुछ कैलकुलेशन थे जिसको देख के आप बता सकते थे। तो लीनियर का जहां तक क्वेश्चन इस बार आया है, जितने भी स्टूडेंटों से बातचीत हुई है, इसको आप बोल सकते हैं इजी तो नहीं, टफ भी नहीं, तो उसको मैं मिडिल के पोर्शन में रखता हूँ। ठीक है, और तो ठीक ठाक क्वेश्चन था, जिन्होंने लीनियर अलजेब्रा को थोड़ा कॉन्सेप्चुअली पढ़ा होगा तो उनके लिए मैं क्वेश्चन बोलूंगा बहुत आसान तो नहीं, बट हाँ मिडिल था, आराम से उसको उन्होंने अगर थोड़ा बहुत सोचा होगा तो बन गया होगा। रियल के क्वेश्चंस में अगर आऊं, बाकी मैं लीनियर के कुछ क्वेश्चंस के आऊंगा जिनके बारे में बातचीत करूंगा। पहले मैं एक ओवरव्यू दे देता हूँ कहाँ से क्या क्वेश्चंस का इस बार रहा। आर टू, मतलब अगर मैं रियल पे जाऊँ तो इस बार सरप्राइजिंगली कुछ क्वेश्चंस यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी के आर टू पे पूछे गए थे। आर टू से आर टू कोई फंक्शन है और f is equal to let's say f one comma f two, उसकी यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी के बारे में क्वेश्चन पूछी गई है। तो I think most of the students इससे डर गए होंगे, जिनको यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी थोड़ा डीपली नहीं पता है यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी क्या होता है। उनको बस ये पता होगा कि ये कैसे डिस्कार्ड कर सकते हैं, कैसे सीक्वेंस ले सकते हैं, उसकी वजह से तो शायद उनके लिए क्वेश्चन टफ रहा होगा। बट जो भी स्टूडेंट्स ने क्वेश्चन को कॉन्सेप्चुअली अच्छे से समझा होगा ईमानदारी से, तो उनके लिए क्वेश्चन बहुत ही आसान था। मैं बताऊंगा क्वेश्चन क्या है। सीरीज से भी क्वेश्चन थे और अपना, अ, कुछ आर के सब स्पेसेस से भी रिलेटेड, कॉम्पैक्टनेस, कनेक्टेडनेस, इससे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। बाकी और भी क्वेश्चंस अभी तक मिल रहे हैं, बट अभी तक जो ओवरव्यू पिछले दो ढाई घंटे में स्टूडेंट्स ने जो बताया है, ये बताया, I think उन्होंने बहुत इन्फॉर्मेशन दे दिया। इस बेसिस पे बता सकता हूँ कि इस बार रियल का क्वेश्चंस आप बहुत टफ तो नहीं, बट हाँ मिडिल से टफ के बीच में आप थोड़ा सा रख सकते हो उस बीच में, ड्यू टू चेंजिंग द थोड़ा बहुत पैटर्न आर टू से, जैसे कि जनरली लोगों को याद रहता था जीरो वन से आर के बीच में कोई फंक्शन है तो वहाँ यूनिफॉर्म कंटिन्यूस है कि नहीं, इस टाइप की चीजें। तो बहुत, बहुत सारे स्टूडेंट्सों का फीडबैक इस बार ये भी रहा कि सर इस टाइप के ये भी क्वेश्चन पूछे गए कि हाँ ये आ, मतलब सेवरल वेरिएबल से भी एक दो क्वेश्चंस और थे जो उनको याद नहीं अभी, बट इसी टाइप के। ग्रुप्स की अगर मैं बातचीत करूँ तो एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा का तो फुल्ली क्वेश्चन तो अभी तक हमारे पास नहीं आया, बट हाँ जितना ग्रुप थ्योरी का आया है एक क्वेश्चन तो उन्होंने रिपीट ही कर दिया था कि कोई फाइनाइट ग्रुप है तो उसको कब union of proper sub groups में लिख सकते हैं, राइट। तो आपको पता होगा कि ग्रुप अगर साइक्लिक नहीं है you can able to write. तो वही था एक ऑप्शन, बाकी था उस पर बहुत सारी चीजें थी जिसपे हम लोग बातचीत करेंगे अभी, ठीक है, डिटेल में। और कॉम्प्लेक्स के भी आर्गुमेंट प्रिंसिपल राउचेस थ्योरम्स उससे क्वेश्चंस थे, ठीक है। और बातचीत करें तो अप्लाइड के सीओबी के क्वेश्चन लोगों ने बताए कि बहुत आसान थे इस बार। इस बार क्या क्वेश्चन एग्जैक्टली हमें नहीं पता, बट उनका जो फीडबैक था कि हाँ सर क्वेश्चन आसान था, जिन्होंने पढ़ा होगा बहुत आसानी से बन गया होगा, बहुत लेंदी नहीं था, बहुत लेंदी नहीं बनाया था उन्होंने। पीडी के भी क्वेश्चंस लगभग लोगों को लगा कि हाँ मतलब comparatively last year question was not that much बहुत ही tricky and something like that, easy अगर आपको पता होगा you are able to solve. तो थोड़ा सा एक बार फिर से कम बैक करते हैं अपना लीनियर पे। जैसे लीनियर में क्वेश्चन था कि रियल सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो उसके आइगन वैल्यूज रियल होंगे क्या, ए का सर्टेन पावर आइडेंटिटी हो रहा है तो ए आइडेंटिटी है या नहीं, या उसका स्क्वायर आइडेंटिटी है कि नहीं, कुछ ऐसा क्वेश्चन। ए का सर्टेन पावर जीरो हो रहा है तो ए जीरो होगा कि नहीं होगा, ऐसा क्वेश्चन। और सारे आइगन वैल्यूज रियल होंगे, ऐसा क्वेश्चन, या ए डायगोनलेबल होगा ओवर आर। ये चार ऑप्शन थे ऐसा। अब इसको आप क्या बोलेंगे, अगर जिन्होंने थोड़ा बहुत रियल सिमेट्रिक अच्छे से पढ़ा होगा, उसके आइगन वैल्यूज को स्टडी करा होगा, तो ये क्वेश्चन उनके लिए आई थिंक प्ले होगा, not more than that. Okay, अब दूसरे पार्ट पे अगर मैं चलूं तो जैसे लेट्स से आप एक क्वेश्चन जो स्टूडेंट्स ने मुझे uh, भेजा है, see do I have that, या जैसे कि दोनों ने एन क्रॉस एन मैट्रिसेस दी दी हुई हैं और फुल दो मैट्रिसेस दी हुई हैं, X Y be the two matrices, so that X Y equal to X square plus X plus one, ठीक है, X square plus X plus one, then which of the following is true, X is invertible, X plus I is invertible, X Y equal to Y X and Y is invertible, ठीक है, तो ये क्वेश्चन है।
इस पे बेस्ड उन्होंने क्वेश्चन पूछा है कि क्या इस टाइप की चीजें रहेंगी, आ, आपको दो मैट्रिसेस दी गई हैं, ठीक है ना, तो उसके बेसिस पे आप क्या बता सकते हैं इन्वर्टिबिलिटी, मतलब दो एक्स और वाई है, उनके बीच का एक रिलेशन है, invertibility of x, x plus y के इन्वर्टिबिलिटी, आर दे कॉम्पिटिटिव और वाई इज इन्वर्टिबल, सिंपल। तो आई थिंक अब ये आसानी कैटेगरी का क्वेश्चन है, मतलब क्या ही बोला जाए इस, इसके बारे में। एक क्वाड्रेटिक फॉर्म का क्वेश्चन था, Q x y equal to this that and this, तो पूछा था कि there exist u in Q three such that q equal to zero, Q T Q, there exist u in R three such that q of u equal to zero, there exist u in C three such that q equal to zero, the corresponding symmetric matrix of Q is invertible. मतलब एक क्वाड्रेटिक फॉर्म है और उस क्वाड्रेटिक फॉर्म के लिए बोला जा रहा है, जो क्वाड्रेटिक फॉर्म है इन्होंने एक्स वाई जेड अपना डिफाइन करा, x y y z square plus x y plus z x plus y z. उसके लिए पूछ रहा है क्या रैशनल से सॉल्यूशन इसके मिल रहे हैं या रियल से मिल रहे हैं या कॉम्प्लेक्स आ रहे हैं। ऑफ कोर्स क्यू क्यूब, ये क्वाड्रेटिक फॉर्म आर थ्री मतलब तीन वेरिएबल्स में एक्स वाई जेड, तो correspondingly solution they are asking for Q three, R three, C three, वहां पे इसके सॉल्यूशंस हैं या नहीं है, और इस क्वाड्रेटिक फॉर्म का जो एसोसिएटेड मैट्रिक्स है क्या वो इन्वर्टेबल है कि नहीं। मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। तो मेरे ख्याल से लगता है कि most of the question students ये क्वेश्चन को एक्सक्यूट करे होंगे जिन्होंने क्वाड्रेटिक फॉर्म को थोड़ा अच्छे से समझा होगा। और अगर नहीं भी बना होगा ना तो उतना मैं जैसे यहाँ बता रहा हूँ कि ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, आपको लगा अरे यार ये तो मेरे से हुआ ही नहीं, शायद मैं नालायक हूँ, मेरे सर जब बोल रहे हैं इतना तो मैं तो एकदम गधा हूँ, मेरे से कुछ नहीं हो सकता। वैसा नहीं है। अगर ये क्वेश्चन आपसे बना भी होगा तो ऐसा नहीं कि आप बहुत तेज हो गए और बहुत ही बड़े तीस मार खान है, वैसा भी नहीं है, राइट। तो नहीं बना इट्स ओके, बन गया तो भी थोड़ा सा नॉर्मल, ओके। ये कोई बहुत ही ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आपको जज कर रहा है कि आपको कितना आता है, राइट। ये एक तरीका है कि हाँ भाई आपने ये पढ़ा है, ये क्वेश्चन है, आंसर दीजिए, सिंपल। बना बना नहीं बना कोई बात नहीं, इट्स ओके, बट हाँ क्यों नहीं बना इसका आंसर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप इसको निगलेक्ट कर दें completely, why I am not able to solve, इसका आंसर आपके पास होना चाहिए। अगर इसका आंसर आपके पास है, रीजंस आपके पास है, तब आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन आप इसको एकदम निगलेक्ट करते जाएंगे कि हाँ ठीक है कोई बात नहीं आगे देखेंगे, तो फिर ये आगे भी आप सेम पैटर्न का मिस्टेक्स करोगे और वो लाइलाज बीमारी है, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो थोड़ा उस चीज को संभालो और नहीं बना डिमोरलाइज भी मत हो जाओ, बहुत ज्यादा अपने आप को नेगेटिव्स भी थॉट्स पे नहीं, नहीं ले आओ। और बना तो ठीक है, ओके। तो नहीं बनने का रीजन पता होना चाहिए, कॉन्सेप्चुअल दिक्कत है या कुछ वैसी दिक्कत है तो ठीक है, उसका रामबाण है यहाँ पर है, आप उसका टेंशन मत लो, वो लास्ट में हम बातचीत करेंगे।
आपके पास फिर एक एन क्रॉस एन मैट्रिक्स है, डिफाइन किया गया A I J equal to I J, ठीक है। आई जे टर्म कैसे डिफाइन किया गया, आई जे का प्रोडक्ट ले लो simply, just take the product, और फिर I one to N J one to N, उसके बेसिस पे पूछा जा रहा है आइगन वैल्यूज ऑफ ए क्या होंगे, वन होंगे, टू होंगे, N into N plus one होंगे, N into N plus one, two N plus one, basic है मैट्रिक्स है। आई जे टर्म आपको दे रखा है, आइगन वैल्यूज के बारे में बातचीत कर रहे हैं, चार चॉइस दे दिया गया है। आई आई होप जिन्होंने थोड़ा बहुत मैट्रिक्स पॉलिनोमियल मैट्रिक्स का ऑपरेशंस या मैट्रिक्स का गुना देखा होगा, they are able to solve this question. तो ये भी ठीक ठाक क्वेश्चन है, मतलब बहुत इजी तो ना मैं नहीं बोलूंगा, टफ भी नहीं है, है ना। तो आप बोल सकते हो कि मिडिल का पार्ट है ये, ना ही नीचे ना ही ऊपर, बीच का पोर्शन का है ये, ये क्वेश्चन पार्ट टू। ओके, अब जैसा मैंने बताया थोड़ा सा ग्रुप पे आ जाते हैं, ठीक है। ग्रुप का एक क्वेश्चन था जो स्टूडेंट ने बोला है जी कोई फाइनाइट ग्रुप है। फर्स्ट ऑप्शन है G can be written as a union of proper sub groups, G is abelian then G can be written as a union of proper subgroups. If G cyclic, then G can be written as a union of proper subgroups. First, G can be written as a union of proper subgroups if and only if G is non-cyclic. तो ये क्वेश्चन पहले भी रिपीट हुआ था, मतलब पिछले बार भी पूछा गया था। पिछले बार इन द सेंस नहीं कि इसके पिछले बार कभी नेट के हिस्ट्री में या दूसरे एग्जाम्स में, मुझे उतना याद तो नहीं, बट स्टूडेंट्स ने बताया कि सर हाँ ये क्वेश्चन आया हुआ है। बट एनीवे नहीं भी आया हुआ होता है, जिन्होंने पहले नहीं भी ट्राई करा, आई थिंक ग्रुप थ्योरी जिन्होंने पढ़ा होगा ये क्वेश्चन चुटकी भर का है। अगर आपको कॉन्सेप्चुअली क्लैरिटी है तो फाइनाइट ग्रुप है, उसको यूनियन ऑफ प्रॉपर सब ग्रुप से आप कब लिख सकते हैं, right. That's a thing I think fourth option. चलो मैं भी आंसर नहीं बता रहा, आप उसको समझना है। अब यही आपको रियलाइज करनी है कि कहाँ आपसे दिक्कत हुआ है। समझ में आया पर्पस? ये क्वेश्चन अभी जो मैं रीड कर रहा हूँ या आपको बता रहा हूँ, इसका पर्पस यही है कि आप रियलाइज करो कि कहाँ आपसे मिस्टेक हुई है। बना है बहुत अच्छी बात है एकदम, नहीं बना है तो शायद और भी अच्छी बात है, आप शायद कुछ और अच्छा कर सकते हो अपने लाइफ में इस मैथ्स को लेके, ठीक है। रियलाइज करो, सोचो कि कहाँ क्यों नहीं बना आपसे ये क्वेश्चन। अगर ग्रुप ग्रुप थ्योरी आपने पढ़ा है तो, नहीं पढ़ा है तो फिर अब उसके लिए मेरे पास कोई वर्ड नहीं है, लेकिन अगर आपने पढ़ा है फिर क्यों नहीं बना, क्या रीजन है? वापस सब ग्रुप्स आपको नहीं पता, साइक्लिक ग्रुप्स नहीं पता, फाइनाइट यूनियन आपको नहीं पता, फाइनाइट सेट का क्या प्रॉपर्टीज होता है ये नहीं आपको पता। That thing you should know, ठीक है। नेक्स्ट जो है, चेक do have या तो ग्रुप के ये एक दो क्वेश्चंस थे हमारे पास, और भी हैं। एक ग्रुप था कि दो दो ग्रुप्स हैं, फाइनाइट ग्रुप हैं जिनका ऑर्डर का जीसीडी वन है, तो कितने ग्रुप होमोमॉर्फिज्म होंगे, ऐसा क्वेश्चन था। तो अब इससे आसान क्वेश्चन आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं ग्रुप थ्योरी का। दो फाइनाइट ग्रुप हैं, दोनों के का जो ऑर्डर है उनका GCD they are relatively prime, right. कितने होमोमॉर्फिज्म्स होंगे, that's a question. I think most of the students has executed this problem. Okay, well now let's come to some. तो इस हिसाब से लग रहा है कि ग्रुप थ्योरी का क्वेश्चन कंपैरेटिवली अगर मैं बाकी चीजें देखूँ तो आसान था, आसान था, बहुत ही मिडिल और टफ के बीच में नहीं डाल सकता, आसान से मिडिल के बीच में डाल सकता हूँ। तो जिन्हें कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होगी तो नहीं हुआ होगा तो वो जो फाइनाइट यूनियन का क्वेश्चन वही नहीं आपसे बना होगा, तो वही आप सोच नहीं पाएंगे। हाँ, एग्जाम्पल काउंटर एग्जाम्पल लेके आप कर सकते हैं, बट उसका भी एक लिमिट है, उसका भी एक दायरा है कि आप यहीं तक जा सकते हो, उसके आगे आप नहीं जा सकते, ठीक है। बट एनीवे चलो अब आते हैं थोड़ा सा रियल पे आते हैं, ठीक है। रियल के क्वेश्चन बट थोड़े से अच्छे थे, अच्छे थे मतलब एक दो क्वेश्चन जो मुझे मिला है, मतलब जो स्टूडेंट से नहीं बने होंगे उन्होंने ही भेजा होगा, बाकी क्वेश्चन में कोई जान है नहीं खास। तो एक सीरीज का क्वेश्चन, एक पहला है, सेट दिया है, एक्स कोई फाइनाइट सेट है और वाई लिया गया है एफ इनवर्स जीरो, ठीक है। F is real valued function on X, तो बोल रहा है कि कार्डिनलिटी ऑफ वाई क्या आएगा। एक्स एक फाइनाइट सेट है और वाई एक सेट डिफाइन किया गया है इनवर्स इमेज ऑफ जीरो, ठीक है, वेयर एफ फंक्शन है, आई थिंक कंटिन्यूअस फंक्शन होना चाहिए, क्या फंक्शन है पता नहीं, आप मेरे को यहाँ करेक्ट कीजिएगा। एफ एक्स से आर के बीच में फंक्शन है और जीरो का इनवर्स इमेज लिया जा रहा है, उसका एक कलेक्शन है। इस टाइप के फंक्शन, इस टाइप के जितने भी फंक्शंस हैं उनका जीरो का जो इनवर्स इमेज आता जाएगा उसका एक कलेक्शन है, या एक पार्टिकुलर फंक्शंस के लिए इनवर्स इमेज पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है पता नहीं। कार्डिनलिटी ऑफ वाई के बारे में पूछ रहा है कि जो एफ इनवर्स ऑफ जीरो जो आ रहे हैं इस टाइप के हर डिफरेंट डिफरेंट एफ के लिए उसकी कार्डिनलिटी क्या होगी। तो ये ख्याल, ख्याल से मेरे क्वेश्चन शायद स्टूडेंट ने ढंग से लिख के नहीं भेजा है, आप मेरे को करेक्ट कीजिएगा क्वेश्चन क्या है तो मैं इसका आंसर दे पाऊँ, या इसमें इस पर वीडियो ही बना दूंगा। मुझे क्वेश्चन थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। दो सीरीज के क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है, मैं आपके लिए रीड कर देता हूँ। पहला सीरीज है log one plus one by n square, convergent या डाइवर्जेंट। दूसरा है series sine n pi by two whole divided by root n, ठीक है। तो इस टाइप के दो क्वेश्चन है, log one plus one upon n square, ये पहला सीरीज, ये कन्वर्जेंट या डाइवर्जेंट। दूसरा series sine n pi by two whole divided by root n, ये कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट। ये आसान से क्वेश्चन है आपके सीरीज का, मुझे लगता है कि लगभग स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन को बनाया हुआ है। फिर जो मैंने स्टार्टिंग में ही, वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोला था कि आपको यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी का जो क्वेश्चन है आर टू से आर टू के बीच में f of x y equal to a x plus b y plus c, फिर divided by d x plus e y plus g, ठीक है। तो ये फंक्शन है आर टू से आर टू के बीच में, तो इसके बारे में पूछा जा रहा है कि ये कंटिन्यूस है क्या नहीं, यूनिफॉर्म कंटिन्यूस है कि नहीं, डिफरेंशिएबिलिटी है कि नहीं, वगैरह। आई थिंक यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी में लोगों को दिक्कत हुआ होगा, मुझे जहां तक लग रहा है। बाकी कभी कभी तुक्का भी काम कर जाता है, राइट, है ना। बट मैंने बोला ना, उसका भी एक उम्र होता है, एक लिमिट होता है, उसके आगे वो काम नहीं करता है। तो इस क्वेश्चंस को देख के मुझे लग रहा है कि शायद रियल से क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड इस बार अच्छे होंगे, क्योंकि मेरे पास चार पांच क्वेश्चंस आए हैं और ठीक ठाक मुझे लगे।
तो ये क्वेश्चन था, आंसर बहुत ही ट्रिवियल सा है। एफ जीरो इन्फिनिटी से आर के बीच में डिफाइन किया गया f x equal to one minus two x minus one for x belong to zero one and f is periodic function on zero one within period one, जिसकी period with period one, and g zero infinity से आर के बीच में g x equal to f of x square. तो पूछा जा रहा है एफ कंटिन्यूस है, एफ यूनिफॉर्म कंटिन्यूस है, जी इज कंटिन्यूस है, जी यूनिफॉर्म कंटिन्यूस है। कहने का मतलब है कि एफ जो है वो पीरियोडिक फंक्शन है ऑन जीरो वन, ठीक है। F f periodic function zero one with period नहीं, नहीं I think f continuous function on close interval zero one और पीरियोडिक है विद पीरियड वन, और जी जीरो से इन्फिनिटी के बीच में डिफाइन कर दिया गया है g x equal to one minus x square. तो f continuity, g continuity, g uniform continuity के बारे में थोड़ा सा मुझे क्वेश्चन पे थोड़ा डाउट लग रहा है लैंग्वेज पे, क्योंकि फंक्शन जो इन्होंने डिफाइन करा है एफ जीरो से इन्फिनिटी के बीच में है, f x equal to one minus two x minus one for all x belongs to zero से वन। अच्छा, जीरो से वन के बीच में फंक्शन इन्होंने डिफाइन कर रखा है one minus two x minus one, और इसको बोला है कि एफ पीरियोडिक फंक्शन है ऑन जीरो वन, तो जीरो वन नहीं होना चाहिए, पूरा डोमेन में पीरियोडिसिटी आप बताएंगे बात विथ पीरियड वन, तो जीरो से वन के बीच में डिफाइन कर दिया है, and then you are using the periodicity. चलिए वन से टू, फिर टू से थ्री, ऐसा ऐसा चलते जाएंगे आप। फिर इस पे एफ की कंटिन्यूटी, यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी, जी की continuity, uniform continuity. G x कैसे डिफाइंड हुआ है, g x equal to f of x square. I think execute कर लिया होगा लोगों ने। क्वेश्चन अच्छा है, बट अगर आपको पता होगा कि कोई कंटिन्यूस फंक्शन है, पीरियोडिक है, तो वो यूनिफॉर्म होता है कि नहीं होता, नंबर वन। दूसरा कोई function g of f of x square है। अब जो फंक्शन डिफाइन किया गया one minus two x minus one, वहाँ पे जब एफ ऑफ एक्स स्क्वायर आप पुट करेंगे and then use the periodicity, I think लोगों ने इस क्वेश्चन को एग्जीक्यूट करा होगा। ये क्वेश्चन हो गया उस लेवल का, ठीक है, ओके। नेक्स्ट, तो ये जो पहला क्वेश्चन था उसको भी मैं मॉडरेट लेवल पे लगता हूँ, जिसको मैं मिडिल बोल रहा हूँ बार बार, तो बहुत ही टफ क्वेश्चन नहीं था, बट हाँ आसान नहीं है, ठीक है। बहुत लोग थोड़ा लैंग्वेज से डर गए होंगे, बट ऐसा भी नहीं था कि लैंग्वेज बहुत ही बड़ा मेरा था। तो फिर एक क्यू टू आर टू का सबसेट लीजिए, मैं आर टू में जो रैशनल्स, दोनों कोऑर्डिनेट रैशनल्स है वो सेट लीजिए चाहिए, उसमें सब स्पेस टोपोलॉजी डाल दीजिए। उस सेट के बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या वो कनेक्टेड है, कॉम्पैक्ट है, या उसमें से आप वो सारे पॉइंट्स उठाइए क्यू टू से, all those x y such that x square plus y square equal to one, मतलब यूनिट सर्कल लेकिन coordinates, both coordinates from rational. क्या वो सेट कॉम्पैक्ट है इन क्यू टू? अब कॉम्पैक्टनेस क्या है, सब स्पेस टोपोलॉजी में बड़ा अच्छा रिलेशन होता है, तो जो भी स्टूडेंट जिसको पढ़े होंगे आंसर होने के लिए एक सेकंड का होगा। तो मैं ऐसा इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि मैं एक सेकंड, दो सेकंड या पाँच सेकंड का बात इसलिए कर रहा हूँ कि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि कॉन्सेप्चुअली चीजें दिखी होंगी या उसके पीछे आपने मेहनत उस टाइप का किया होगा। अगर नहीं किया है कोई कारणवश रही, कोई बात नहीं है, यहीं पे नहीं हिम्मत हारना है, आगे और एग्जाम्स हैं जहाँ आप अच्छा कर सकते हैं। इसको एज ए फीडबैक लेके, इसको एज अ फीडबैक लेके कि हाँ ये कमी था, अगर मैं ये इसको कर लेता भी तो शायद मेरा एग्जाम और बेहतर हो सकता था, मैं और बेहतर लिख पाता।
ताकि वो कॉन्फिडेंस मेरे अंदर आता। वो बात नहीं, अब जो हो गया सो हो गया, आगे एग्जाम्स अच्छा हो उसके लिए ध्यान रखना है। तो आगे मैं बताऊं कट ऑफ वगैरह क्या, तो इसमें बता दूं कि हम लोग का अपना जो बैच है वो दो जनवरी से स्टार्ट होगा, रेगुलर बैच CSIR NET के लिए, ठीक है, और पीएचडी के एग्जाम के लिए। तो जो भी स्टूडेंट सीरियस हैं, इस एग्जाम से एक लेसन ले रहे हैं, समझ रहे हैं, वो जुड़ सकते हैं। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अपने आप को कोसने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं है। पॉजिटिव रहिए और ये सोचिए किस वजह से एग्जाम खराब गया। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक मंथन आपके दिमाग में होना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ, क्यों बेहतर नहीं हो पाया, ठीक है, कहाँ कमी रह गई इस चीज़ों की वजह से, या पहले मैं ये चीज़ अगर करके जाता तो शायद एग्जाम और अच्छा जाता, ठीक है, इसका आंसर होना चाहिए। नहीं तो फिर ये मिस्टेक्स आप बार बार रिपीट करोगे। उसमें लगता है कि मेंटोर्स की जरूरत है, गाइडेंस की जरूरत है, यू आर मोस्ट वेलकम, ठीक है। चलो, जनरल एप्टीट्यूड के भी कुछ बच्चों ने क्वेश्चन भेजे थे, तो आई थिंक वो मतलब मेरे ख्याल से लगता है कि आसानी थे, उसमें बोलने की जरूरत है नहीं। एक रियल का एक क्वेश्चन और है, point wise convergence uniform convergence है, f n x equal to x to the power n log one plus root x by two x zero से वन के बीच में है। तो इसके बारे में पूछा जा रहा है कि f n point wise convergent है जीरो वन में, एफ एन यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है जीरो वन में। क्वेश्चन देखिए, f n x equal to x to the power n times log one plus root x by two x zero से वन के बीच में। कितना क्वेश्चन दे दिया इधर से उधर, मतलब कान ऐसे ना पकड़ के ऐसे पकड़ रहा है घुमा के। फिर से मैं बोल रहा हूँ, ये एक लाइन का आंसर है। आप मुझे बताइए क्यों है ये क्वेश्चन, एक लाइन का आंसर। ओके, फिर से क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, f n x equal to x to the power n log one plus root x whole divided by, ये लॉग के अंदर का जो आर्गुमेंट है, लॉग एक्स लिखते हो, एक्स के जगह पर है one plus root x whole divided by two, x zero one से क्लोज इंटरवल जीरो वन से आ रहा है। ये ये सीक्वेंस ऑफ फंक्शन क्या यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है क्लोज इंटरवल जीरो वन में, या पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट है क्लोज इंटरवल जीरो में, ये क्वेश्चन है। अब जिन्होंने भी थोड़ा बहुत पढ़ा होगा f n x equal to x n time something, और उस टाइम समथिंग का कुछ प्रॉपर्टी है, तो यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस एक सेकंड का है, राइट। ओके, तो उसका मैं बात करूंगा, और भी ऑप्शन आ जाए तो मैं देख लूंगा, इसका सॉल्यूशन अभी बना के मैं भेज दूंगा, ठीक है, आपका टेंशन मत लो। और इस सॉल्यूशन में बना भी दूं, कोई मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ही कुछ नॉलेज गेन हो जाएगा या आप अलग से कुछ मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, वैसी भी नहीं है। मैं क्या बार बार बोल रहा हूँ कि अपने मैथ्स को लेके जो आपका इंटेंशन है ना, उस वो उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए, राइट, कि आप क्यों क्यों ऐसा एग्जाम दे रहे हो, क्यों पढ़ रहे हो, क्या पर्पस है। दो तीन बेसिक क्वेश्चन जो है उसका आंसर होना चाहिए, क्योंकि आप कोई इलेवन ट्वेल्व के बच्चे हो नहीं कि मुझे पता ही नहीं था सर ऐसा होता है वैसा होता है। आप एक लाइफ के ऐसे पड़ाव में हो जहां अब अब कुछ चाहिए, यू नीड समथिंग, तो जो भी घर के लिए नहीं तो फिर आपको खुद से ही आ, नफरत सा होने लगता है जब आप नहीं पास करते हो, दो तीन बार एग्जाम देते हो, चीजें सही ट्रैक पे नहीं आती हैं, तो खुद से ही बुरा लगने लगता है कि शायद कुछ नहीं होगा। मैं ऐसा नहीं मानता, मैं ये मानता हूँ कि आप बहुत अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे हैं, बहुत मैथ सीखना चाहते हैं, तो छोटी छोटी वजहों से आपकी दिक्कत हो रही है। ये क्वेश्चन भी उसी कैटेगरी का है, इसीलिए ठीक है, इसीलिए मैं भी आंसर नहीं दे रहा, मैं आंसर दूंगा। मैं चाहता हूँ पहले आप सोचो, ठीक है, समझो क्या है नहीं है। अभी कोई हड़बड़ी नहीं हुआ है, कोई बहुत बड़ा देर नहीं हुआ है, ठंडे दिमाग से अभी आप ट्रैवल कर रहे होगे, घर में आए होगे, थके होगे, सोए होगे, सोचो, समय लगा हुआ आज कि क्या है, क्या ऐसा है इसके अंदर दिक्कत जो मैं ठीक कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो मुझे पूरा विश्वास है कि मेहनत पे, ठीक है। अब ये सब चीजें, अच्छा कॉम्प्लेक्स का जो क्वेश्चन था, बोलेंगे कॉम्प्लेक्स होता है, कॉम्प्लेक्स में आर्गुमेंट प्रिंसिपल से, राउचेस थ्योरम से ऐसे क्वेश्चन थे, लोगों ने ऐसे ही बताए हैं। क्वेश्चन उन्होंने लिख के भेजा नहीं, बोला कि सर लगभग क्वेश्चन ऐसे ही था। मतलब ऐसे वो लोग भी थे जो यहाँ नहीं भी पढ़ रहे थे, उनका भी था कुछ क्वेश्चन ऐसा कि हाँ सर बन गए। तो इसको फीडबैक को देख के मैं ये बोल सकता हूँ कि क्वेश्चन का जो इस बार लेवल था लीनियर और स्टैक्ड अलजेब्रा का, मुझे मतलब बहुत ही ज्यादा मैं वो बोल सकता कि टफ था, बहुत ही आसान था, अ, बोल सकते हैं उसको कि ठीक है मॉडरेट लेवल पे था, मॉडरेट से लो के बीच में था, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट लाइक मॉडरेट जो अभी तक मुझे क्वेश्चन मिला है। आगे मुझे मेरे को रिंग थ्योरी का क्वेश्चन नहीं मिला है, फील्ड थ्योरी का क्वेश्चन नहीं मिला है, बट ग्रुप के बेसिस में बता रहा हूँ कि ये है, ठीक है। और रियल का जितना तक ओवरव्यू अभी तक मिला है लगभग बच्चों से, क्योंकि वो याद है, बाकी अब ऐसा तो होगा नहीं कि घर में जाके सब याद आ जाएगा। ऑलरेडी किन्हीं का जो एग्जाम खराब गया होगा वो चाहते होंगे याद भी ना आए, राइट। तो अभी तक जो रियल का पता चला है क्वेश्चन मॉडरेट से और टफ के बीच में मैं रखता हूँ। अच्छे अच्छे खासे क्वेश्चन थे जो मुझे देख के अभी तक लगे हैं। एक आध दो अगर सीक्वेंस और सीरीज का क्वेश्चन मैं हटा दूँ तो कॉम्प्लेक्स का जो दो क्वेश्चन अभी तक आए हैं उस बेसिस पे मैं बता सकता हूँ कि ठीक है क्वेश्चन ठीक था, ठीक था। लेकिन अब पार्ट सी में किस लेवल का था देख लेते हैं। इस बेसिस पे अभी तक के जो क्वेश्चंस मैंने आपसे डिस्कस करे हैं और जो लोग बता रहे थे कि पीडी के भी क्वेश्चन आसान थे, इस बेसिस में मैं बता सकता हूँ कि क्वेश्चंस का जो लेवल था पिछले साल के अगर मैं कंपेयर करूं, मतलब इसी साल जो जून में हुआ था उससे अगर कंपेयर करूं तो क्वेश्चन का लेवल उसी के आसपास है। सब कुछ अगर आप कंपेयर करेंगे तो सब कुछ पिछले पिछले जो जून में एग्जाम हुआ था वहाँ लीनियर के क्वेश्चन का स्टैंडर्ड थोड़ा अच्छा था। इस बार भी एक दो क्वेश्चन को छोड़ के पता नहीं बाकी का मैं अभी नहीं ध्यान दे रहा हूँ, लेकिन वही था। तो अगर कट ऑफ की बातचीत की जाए, अगर पिछले साल if I am not wrong शायद 110 या 100 ऐसा ही कुछ, 100 या आ, उसी के पास आ, के आसपास कुछ था, right, you should correct me, जो भी था।
उसी के पाँच मार्क्स आगे या पाँच मार्क्स पीछे, ऐसा ही कुछ कट ऑफ हो सकता है इस बार, ठीक है। ये बाकी चीजें फिर बैलेंस कर रही हैं। ये CSIR NET में देखता हूँ कि कभी भी क्वेश्चन जो भी होता है, कभी कुछ सेक्शन से क्वेश्चन बहुत ही आसान दे देते हैं तो कुछ के सेक्शन के क्वेश्चन का थोड़ा सा स्टैंडर्ड बढ़ा देते हैं, वो भी बहुत ही आसानी होता है, लेकिन पूछने का तरीका थोड़ा सा अजीब हो जाता है। जैसे अभी मैंने आपको दिया x n log one plus root x by two, बहुत सारे students log x root x देख के ही पसीने छूट जाते हैं कि यार अब क्या होगा, ये क्या होगा। डरना नहीं है, ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन है, आंसर उसका यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है, ठीक है। तो एनीवे, तो इसी टाइप का सब चीजें हैं। तो अब जैसा भी रहा आप उस पर देखिए, और इस क्वेश्चंस को ध्यान से then, देखने के बाद मुझे ये लग रहा है कि कट ऑफ जो भी रहे पाँच मार्क्स हो सकता है बढ़ सकता है, राइट। जो भी था पिछले बार अगर एक सौ दस होगा तो इस बार एक सौ पंद्रह हो जाएगा, या पाँच अगर बाकी के क्वेश्चन जो मुझे नहीं मिले हैं एल्जेब्रा के, रिंग के क्वेश्चन अगर थोड़ा सा इससे अच्छे आ गए तो पाँच घट भी सकता है, लोअर भी जा सकती है कट ऑफ। तो पाँच नीचे या पाँच ऊपर यही रहेगा रेशियो, कुछ वैसा कुछ, मतलब एक अनुमान मैं बता रहा हूँ अभी तक का जो मेमोरी बेस्ड है। कंप्लीट क्वेश्चन आ जाएगा तब तो आदमी प्रेडिक्ट कर देगा, बट जो भी हो। और अब यही इंपॉर्टेंट है कि आप आगे देखें, आगे मिस्टेक्स आपसे नहीं होने चाहिए, उस पर कैसा आपका कमांड होना चाहिए उस पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी आगे मैं और भी जो क्वेश्चंस आएंगे तो उसमें मैं बातचीत करूंगा, या एक और वीडियोस पे डिटेल में बना दूंगा। अगर कुछ क्वेश्चंस मेरे ऑथेंटिक क्वेश्चन और आ गए तो मैं और सब बातचीत कर लूँ, ठीक है। बाकी आप ज़्यादा होपलेस नहीं होने की जरूरत है, अपने आप पे भरोसा रखिए, अच्छा सोचिए एटलीस्ट अपने बारे में, है ना। आप एटलीस्ट अच्छा सोचेंगे तभी कुछ आसपास के लोग आपके बारे में अच्छा सोचेंगे। अच्छा सोचिए और मैथ्स को मत छोड़िए, ठीक है। मैथ्स पे लगे रहिए, खूब आगे बढ़िए, ठीक है। मिलते हैं हम लोग बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय।